अकेले चलना सीख लो जिंदगी में। जरूरी नहीं जो आज आपके साथ है वो कल भी आपके साथ रहेंगे। सब कुछ हासिल नहीं होता जिंदगी में यहां, किसी का काश तो किसी का अगर रह ही जाता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 30 अप्रैल के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 30 अप्रैल 2023 है और दिन रविवार का है। आज के विशेष उपाय में चंद्रमा का कुंडली के 12 भावों में शुभ अशुभ होने का क्या फल मिलता है, ये पार्ट 1 होगा जिसमें फर्स्ट हाउस, सेकंड हाउस और थर्ड हाउस की हम बात करने वाले हैं और उपायों की। आने वाले एपिसोड्स में फोर्थ हाउस से लेके ट्वेल्थ हाउस तक की बात होगी अगले आने वाले 3 दिनों में, तो इस बात का ध्यान रखिएगा और अपनी जन्म कुंडली लेकर के जरूर बैठिएगा ताकि समझ पाएं। अब बात करते हैं पंचांग की, तो संवत 2080 का वैशाख शुक्ल पक्ष चल रहा है। दशमी तिथि रहेगी शाम के आठ बज के उनतीस मिनट तक, जिसके बाद में एकादशी तिथि है। मघा नक्षत्र रहेगा तीन बज के तीस मिनट तक दोपहर के, जिसके बाद में पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र होगा। तो वहीं सिंह राशि में चंद्रमा रहेंगे। साढ़े चार बजे से छह बजे तक राहु काल है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त 2 बार मिलेगा, नौ बज के पांच मिनट से बारह बज के पांच मिनट तक और दोपहर के एक बज के पैंतीस मिनट से तीन बज के पांच मिनट तक। पूर्व और दक्षिण दिशा में यात्रा करें तो शुभ साबित होगा, तो पश्चिम दिशा में, साउथ वेस्ट दिशा में, नॉर्थ ईस्ट दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो घी खा करके या तर्जनी उंगली से घी सूंघ करके अपनी यात्रा आरंभ करें। आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग का, संखिया पाश योग का, मालव्य योग का, शश महापुरुष योग का, पामर योग, लक्ष्मी योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का आपको साथ मिलने वाला है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए सिंह राशि में चंद्रमा है, यानी कि फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है। प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स आज के दिन को आपके लिए 35% सपोर्ट का बना रहे हैं। यहां पर खास तौर पे स्टूडेंट्स को आज के दिन परेशानियां ज्यादा झेलने को मिल सकती है। दोस्तों का साथ नहीं मिलना, नोट्स ना मिलना, कोई टेस्ट है या एग्जाम है आज के दिन तो उसमें परफॉर्मेंस चाहते हुए भी मिस्टेक्स करके अपनी परफॉर्मेंस खराब कर लेना, ये दुविधा आपके सामने आने वाली है। वहीं पर व्यापारी वर्ग का आदमी है, नौकरी करने वाला आदमी है, बातें बड़ी-बड़ी करेगा पर कहीं ना कहीं पे अपने ही ख्यालों में खो करके दिन को वेस्ट करने वाला बन सकता है। इससे आपको बच करके रहना है। अपने बुद्धि बल का इस्तेमाल कीजिए, घर परिवार की सहायता के लिए, उनको उठाने के लिए कोई भी मेहनत करें, या फिर जो बाकी बचे हुए घर के काम हैं स्वयं कर सकते हैं, अगर उसमें बाहर से इंसान को बुला करके पैसे देने की जरूरत ना हो तो स्वयं कर लीजिए, कुछ रुपए बचेंगे, घर की बेहतरी होगी। तो इस तरफ अपना ध्यान जरूर करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा फोर्थ हाउस में है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर 67% सपोर्ट की बन रही है। यहां पर खास तौर पे यह कहूंगा कि घर परिवार से अगर कोई परेशानी है, कहीं बात ऐसी हो रही है जिसके कारण लग रहा है कि कलेश उत्पन्न होने वाला है, तो अपना मौन रखिएगा। हो सके तो उस जगह से हट जाना ज्यादा बेहतर है। उस डिस्कशन में पार्ट लेना, उस कलेश में अपनी भी उपस्थिति देकर के कुछ ना कुछ वापस कहना, ये सिचुएशन को बद से बदतर बनाने वाला बन सकता है। यहां पर यह कहूंगा व्यापारी वर्ग का जो भी आदमी है आज के दिन कोशिशें बड़ी करेगा, पर स्टाफ का साथ ना होने के कारण नुकसान उठा सकते हैं। चोरी हो सकती है, स्टॉक खराब हो सकता है, डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो उसके लिए सही तरीके से अपने स्टाफ को सुबह ही अपने कंट्रोल में लीजिए, उन्हें आज कैसे काम करना है उसका ज्ञान दीजिए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 30 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है। ऐसे समय में खास तौर पे कहूंगा हेल्थ वाइज शानदार दिन है। घर परिवार वालों का पूरा साथ और वहीं दाम्पत्य जीवन में आज के दिन बढ़ चढ़ के रोमांस देखने को मिलने वाला है। यहां पे यह भी कहने वाला हूं, अगर थोड़े पेशेंस के साथ में आगे बढ़ें, प्रॉपर्टीज देख रहे हैं परचेज करने के लिए, रेंट के लिए, तो आज का दिन शानदार है। थोड़ा पेशेंस रखिए, पूरे दिन अगर प्रॉपर्टी देखनी पड़े तो क्यों ना देखें, पर डिसीजन आज के दिन लेने में आपको आसानी जरूर मिलेगी। यहां पर यह भी कहूंगा कि व्यापारी वर्ग का आदमी शानदार कमाई के साथ में ही एक नई अपॉर्चुनिटी खोजने में भी सफल सिद्ध हो सकता है। यहां पर आंखें और कान खुले रखिए, आसपास में लोग क्या कहते हैं उसको सुनिए, ताकि आपके आइडियाज और स्ट्रांग हो सकें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए बना देंगे 67% सपोर्ट की। यहां पर खास तौर पर वृद्ध लोग जो हैं, आंखों में धुंधलापन या आंखों के ऑपरेशन को लेकर के आज के दिन विजिट हो सकती है। यंगस्टर्स जो चश्मा पहनते हैं, आंखों में परेशानियां देख रहे हैं, तो आज के दिन अगर आप टेस्टिंग के लिए जाएंगे, डॉक्टर के पास में जाएंगे, तो आंखों की समस्या में कुछ ना कुछ आपको जरूर एक नया टर्न अराउंड देखने को मिल सकता है।
यहां पर यह कहूंगा कि लालच प्रवृत्ति के साथ में अगर काम करने वाले हैं, व्यापार करने वाले हैं, तो अपनी संस्थान में ना जाएं तो बेहतर है, वरना कहीं ना कहीं से दूसरों की साजिशों में फंस सकते हैं, लीगल एक्शन में फंस सकते हैं और वहीं कमाई तो होगी दो रुपए और खर्च दो सौ हो सकते हैं। तो इससे सोच समझ करके काम करें, लालच प्रवृत्ति अपने ऊपर हावी ना होने दें, ईर्ष्या भाव अपने ऊपर हावी ना होने दें, तो काम को बेहतर तरीके से करके कमाई करके फिर वापस घर पे लौट पाएंगे। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं सिंह राशि की। राशि भाव में ही चंद्रमा का होना, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स पर विपत तारा का साथ आपके लिए 85% दिन को यहां पर पॉजिटिव बनाता है। अब यहां पर फर्स्ट हाउस में चंद्रमा आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस भी देगा, तो वहीं जहां पर वाक चतुर्यता की बात होती है, इन्फ्लुएंशियली बात करने की बात होती है, मीठी बातें करने की बात होती है, यह आज के दिन आपको जरूर फायदा पहुंचा सकती है। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, पॉलिटिशियन हैं, तो आपके लिए दिन शानदार बन सकता है। अच्छे लोगों से मुलाकात, वहीं पे अच्छी बॉन्डिंग लोगों के साथ में बन सकती है। लग्जरी आइटम्स की प्राप्ति हो, अपने दाम्पत्य जीवन में सुख संतुष्टि हो, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो वहीं सम्मान में आज के दिन कहीं कमी नहीं देखने को मिलेगी, उल्टा वृद्धि ही वृद्धि है। जिनको नहीं जानते हैं उनके सामने से भी गुजरेंगे तो वो भी सिर झुकाते हुए नजर आ सकते हैं आपकी रिस्पेक्ट में। यहां पर शुभ रंग आपके लिए रहेगा स्काई ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। अब बात करते हैं कन्या राशि की। ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए 67% सपोर्ट की बन रही है, पर ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है। ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा हेल्थ वाइज आज के दिन परेशान कर सकता है। नींद पूरी ना होना, आलस, थकान और सिर दर्द, वहीं पीठ दर्द भी इस समय में उभर करके एक प्रॉब्लम आपके लिए बन सकता है। यहां पर यह कहूंगा कि घर की महिलाएं हैं, बहन, वाइफ, माताजी, ताई जी, चाची, दादी, इन सब से बहुत सोच समझ करके बात कीजिएगा। कहीं ना कहीं आपके कमिटमेंट्स जो हैं अपनी चादर से आगे बढ़ करके जो आप दे रहे हैं और उस कमिटमेंट को फुलफिल करने में अपने क्रेडिट कार्ड को बहुत एग्रेसिवली स्वाइप करते नजर आएंगे। यानी कि आप जो सोचते हैं, जो आप अपनी लिमिट सेट करते हैं, उससे काफी आगे तक बढ़ करके खर्च करते नजर आएंगे। तो इससे थोड़ा संभल करके रहिएगा। यहीं पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए 100% पॉजिटिव है।
यंगस्टर्स नई जॉब के लिए अगर प्रयास कर रहे हैं, नए एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो शानदार आज के दिन सफलता मिल सकती है, अच्छी एक्सपोजर आपको मिल सकता है। वहीं जो विवाह के लिए यहां पर कोई भी प्रयास कर रहे हैं तो आज के दिन सही इंसान से टकराना, इसकी संभावनाएं आपके लिए बन रही है। घर परिवार में लोगों का आना, मेहमानों का आना बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव एनर्जी भी लेके आएगा। तो वहीं वसूली के लिए जो इंसान आज बाहर निकलेगा व्यापारी वर्ग का, तो अपनी उम्मीद से ज्यादा बेहतर वसूली करता हुआ घर पहुंचेगा। यंगस्टर्स भी इस समय में जो स्पोर्ट्स खेलते हैं, आज के दिन शानदार प्रदर्शन के साथ में कहीं ना कहीं न्यूज कवरेज मिलने के चांसेस भी आपके लिए बन रहे हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स, ओवरऑल सिचुएशन 75% पॉजिटिव है। यहां पर अपने काम में सफलता भी मिलेगी तो वहीं लोगों के बीच में प्रसिद्धि भी प्राप्त होगी। यहां पर यह भी कहूंगा कि धार्मिकता की तरफ कदम आगे बढ़ेंगे तो आप स्वयं भी अपने आप को बहुत ही शांत और निर्मल आज के दिन पाने वाले हैं। यहां पर घर परिवार का साथ मिलेगा तो वहीं पिताजी के द्वारा कुछ ना कुछ मॉनेटरी फाइनेंशियल गेन आज के दिन आपको मिल सकता है, चाहे वो खर्ची के तौर पे हो, पॉकेट मनी के तौर पे हो, अपनी सैलरी का कुछ पार्ट आपको दे रहे हो, आपके कोई वेंचर में आपकी हेल्प करें, या तो फिर सीधे ही तौर पर सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही आपने जो उनके लिए खर्च किया है या तो फिर आप कुछ खर्च कर रहे हैं उसके लिए वापस आपको पैसे पकड़ा दें कि नहीं ज़रूरत है अभी आप रखिए। तो ये चीज़ आज के दिन देखने को मिल सकती है। इस समय में अपनी प्रॉपर्टी को सेल करने की अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो सही इंसान से आज के दिन आप जरूर टकरा सकते हैं। ओवरऑल दिन पॉजिटिव है। ज्यादा से ज्यादा सिर्फ यहां पे एक कमी आपको देखने को मिलेगी और वो है बोलने की। कहां पे क्या बोलना है, किस तरीके से बोलना है, उसका ज्ञान नहीं रहे। कहीं पर ओवर शेयर कर दें तो कहीं पर जहां शेयर करने की जरूरत है वहां पर बात ही ना कर पाएं। ये परेशानी अकेली आपको देखने को मिल सकती है। शुभ रंग फिर भी आपके लिए रहेगा येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं धनु राशि की। नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का सात, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। यहां पर सिचुएशन ओनली एंड ओनली 30% आपके लिए सपोर्ट की बन रही है, जिसके कारण घर में कलेश होने की सिचुएशन बहुत ज्यादा तेजी पकड़ने वाली है। मन अशांत है, उसके कारण अभद्र भाषा का प्रयोग करना, क्रोध दिखाना और घर परिवार वालों पर फ्रस्ट्रेट होकर के अपनी फ्रस्ट्रेशन उतारना ये देखा जा सकता है। इस एटीट्यूड पर, इस बिहेवियर पर कंट्रोल रखिएगा। यहां पर यह भी कहूंगा कि पुत्र संतान है तो पुत्र संतान से मतभेद होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा तेजी पकड़ रही है और इसके कारण घर के दूसरे मेंबर्स अगर बीच में आके रोक रुकावट करें तो उन पर भी आपका गुस्सा निकल सकता है, जो सिचुएशन को बद से बदतर बना दे। यहां पर सोच समझ करके इंसान जिससे परेशानी है उसको अकेले में लेकर के बैठ करके प्यार से अगर समझाएं तो आपकी प्रॉब्लम को सुलझाया जा सकता है।
यहां पर व्यापारी वर्ग का जो भी आदमी है आज के दिन कोशिशें बड़ी करने वाला है, पर सही क्लाइंट ना आने के कारण या फिर क्लाइंट्स सिर्फ और सिर्फ विंडो शॉपिंग करने के कारण परेशान हो सकता है कि सेल्स ना हो रही हो। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मकर राशि की। एट्थ हाउस में चंद्रमा है, पर चिंता की बात नहीं है, क्योंकि मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स आपकी सिचुएशन को 75% सपोर्ट देने वाले हैं। ज्यादा से ज्यादा डिप्रेसिव थॉट्स और कहीं ना कहीं मस्कुलर पेन से परेशान होना पड़ सकता है, पर इस समय में दोस्तों का साथ मिलने के कारण, अपने रिलेटिव्स का साथ मिलने के कारण आपकी कमाई शानदार हो जाएगी। कहीं पर कोई इवेंट के लिए जाने वाले हैं, स्टैंड अप कॉमेडियन हैं, आर्टिस्ट है, ऑडिशन के लिए जाने वाले हैं, तो मान करके चलिए कि आज के दिन आपके सोर्सेज से आपका सिलेक्शन होना, आपकी अच्छी टिकट सेल्स होना, आपकी ज़्यादा अच्छी वाहवाही होना, यह संभव हो सकता है। यहां पर यह कहूंगा कि दिन हेल्थ वाइज थोड़ा परेशानी से भरा है, बाकी और कुछ भी नहीं है। अगर अपनी हेल्थ को या फिर पेन को भुला करके काम कर सकते हैं, काम का नशा अगर आपको है तो मान करके चलिए कि आज के दिन सक्सेस आपको जरूर मिलने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी नाइन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। यहां पर अच्छी सेल्स के साथ में, अच्छी कमाई के साथ में वसूली के लिए भी इंसान निकले तो बहुत अच्छे से काम करके आएगा। खास तौर पे जो भी इंसान पैकेजिंग का काम करता है, चाहे पानी की बॉटल की पैकेजिंग है, मसालों की पैकेजिंग है, कोई भी तरीके की पैकेजिंग का जो काम हो सकता है, अगर आप वो करते हैं तो आज का दिन आपके लिए शानदार सिद्ध होने वाला है। अच्छा कपड़े, अच्छी शॉपिंग का तो आपको साथ मिलेगा ही, वहीं घर परिवार में हर किसी का मुस्कुराता हुआ चेहरा आपके दिन को और बेहतर बना सकता है। अगर घूमने कहीं बाहर गए हुए हैं तो मान करके चलिए कि वापस जब लौटेंगे वहां तक तो आपके लिए सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी की ही रहेगी, मेंटली रिफ्रेश्ड रहेंगे। शुभ रंग ऐसे में रहेगा ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मीन राशि की। सिक्स हाउस में चंद्रमा, वध तारा का साथ, अष्टक वर्ग में शानदार इकतीस डॉट आपके सिचुएशन को 67% पॉजिटिव बनाते हैं। और सिक्स हाउस के चंद्रमा को मैं कहता हूं रिकवरी का चंद्रमा है। तो यहां पर कर्जों से मुक्ति, कहीं ना कहीं रोग से रिकवरी, अपने किसी के साथ में मतभेद, झगड़ा, कुछ कहा सुनी हो गई है तो वहां पर भी सुलझाव आपको देखने को मिल सकता है। अगर आप आगे बढ़ करके कोई सॉल्यूशन के सोचते हैं, आगे बढ़ के स्वयं सॉल्यूशन को लेकर के आते हैं, तो यहां पर देखने को मिलेगा मन मुटाव है, झगड़ा है, अपने आप समाप्त हो जाए।
उन्नति कारक दिन भी बन रहा है, तो वहीं घर परिवार में लोगों का साथ भी आपको पूरी तरीके से मिल रहा है, जो ओवरऑल घर के अंदर पॉजिटिव एनवायरनमेंट आपको मोटिवेट करेगा और आगे बढ़ने के लिए। इस समय का अगर उपयोग अपने आप को डेवलपमेंट करने के लिए यूज करते हैं, अच्छी रीडिंग के लिए, अपने स्किल्स को डेवलप करने के लिए, तो बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऐसे समय में भाग्य का साथ मिलने के कारण ये भी कहूँगा कि जो भारत के बाहर रहते हैं, सट्टा खेलते हैं, गैम्बलिंग करते हैं, कसिनोज में जाते हैं, तो उनके लिए ये समय पॉजिटिव सिद्ध जरूर हो सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि चंद्रमा का कुंडली के बारह ही भावों में शुभ अशुभ होने का क्या फल है। यहां पर आज के एपिसोड में हम फर्स्ट हाउस से लेके थर्ड हाउस की बात करेंगे। अपनी जन्म कुंडली अपने सामने ले लीजिए और ध्यान से सुनिए। चंद्रमा का प्रभाव जन्म कुंडली के हर भाव पर अलग-अलग पड़ता है। अब वैदिक ज्योतिष शास्त्र में चंद्रमा का विशेष महत्व माना गया है। चंद्रमा को वैदिक ज्योतिष में मंत्री की उपाधि दी गई है। अब यहां पर चंद्रमा को मन का कारक कहा जाता है, तभी कहा जाता है चंद्रमा मनसो जातः। जैसे मन के बिना हम कोई भी काम नहीं कर सकते, उसी तरीके से चंद्रमा के बिना ज्योतिष शास्त्र अधूरा है, काम नहीं हो सकता। अब ज्योतिष शास्त्र में जिस प्रकार सूर्य राजा है, उसी प्रकार चंद्रमा को मंत्री कहा गया है और चंद्रमा हमारे मन और भावना का प्रतीक माना गया है। चंद्रमा का अपना घर, स्वयं का घर, स्वयं की राशि कर्क राशि है और वृषभ राशि में उच्च के हो जाते हैं। अब चंद्रमा का स्वभाव आप सब जानते ही हैं, संवेदनशील है, ठंडा है, प्रकृति ठंडी है। अब ज्योतिष में चंद्रमा को मन, जल, गर्भाधान, शिशु अवस्था, व्यवहार, उत्तर पश्चिम दिशा, माताजी, दूध और मानसिक शांति का कारक माना गया है और साथ ही साथ में विदेश यात्रा के लिए भी कारक माना गया है। अब चंद्रमा का जन्म कुंडली में स्थिति बारह ही भावों में कैसी होती है, आज पहले तीन भावों पर चर्चा कर लेते हैं। अब यहां पर यह बात समझ लीजिए कि हम जो बात करने जा रहे हैं वो सिर्फ चंद्रमा के बारे में है। वैसे ये फल सामान्य फल ही है, दूसरे ग्रहों की दृष्टि, युति, संबंध, इसके बारे में चर्चा नहीं होगी। जब चंद्रमा किसी घर में अकेला बैठा होता है और उस पर किसी भी ग्रह की दृष्टि नहीं हो तो जातक सौम्य प्रकृति का होगा। पर चंद्रमा मंगल के साथ बैठा है या तो फिर दृष्टि संबंध में है तो झगड़ालू होगा, क्रोधी होगा। ये स्वभाव जो है ये इस तरीके से बनना शुरू करता है। तो अब हम बात करते हैं चंद्रमा की फर्स्ट हाउस में क्या स्थिति है, उसका फल क्या है।
जब चंद्रमा फर्स्ट हाउस में यानी कि प्रथम भाव में हो तो इंसान पराक्रमी है, राज वैभव को प्राप्त करने वाला होगा, सामाजिक कार्यों में रुचि रखेगा, समाज में विशेष रूप से लोगों में इसका अच्छा सम्मान होगा। ऐसे व्यक्ति भावुक बहुत ज्यादा होते हैं, संवेदनशील होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, सुंदर और चंचल भी होगा, तो वहीं सृजनात्मक और रचनात्मक कार्यों में विशेष रूप से रुचि रखेगा। फर्स्ट हाउस में चंद्रमा इंसान को कल्पनाशील बना देता है, थॉटफुल बनाता है, क्रिएटिव बनाता है और फर्स्ट हाउस में विदेश यात्रा भी देता है। ऐसे जातक को घूमना फिरना तो बहुत पसंद है, भ्रमण करना बहुत पसंद है और अपने पूरे जीवन काल में अनेक यात्राएं करेगा, विदेश यात्रा भी करेगा। पर यहां पर बात समझने की है, इंसान गांव का रहने वाला है तो अपने देश या अपने ही राष्ट्र में बड़े-बड़े नगर की यात्राएं करेगा, बड़े राज्यों में रहता है तो विदेश यात्रा संभव होती है। यहां पर बात आपके पास में अपॉर्चुनिटीज की है। अब चंद्रमा द्विस्वभाव वाला है या द्विस्वभाव राशि में है तो सुख अवश्य ही प्राप्त होगा, क्योंकि ऐसा जातक प्रवासी, अस्थिर बुद्धि, विलासी, शांत, दयालु, मिलन अनुसार स्वभाव का है और मोहक, उदार और सज्जन व्यक्ति है। स्त्रियों पर और स्त्री है तो पुरुषों पर मित्र ज्यादा होंगे और मित्रों का प्यार ज्यादा मिलेगा। ऐसा इंसान जल या तो फिर पानी से डरता है। पानी जैसे कि नदी, तालाब, समुद्र, यहां से इनको बच करके रहना चाहिए। ऐसे इंसानों को रोग से भी बहुत डर लगता है। और चंद्रमा ये जो भाव है यहां पर बलवान हो तो व्यक्ति बहुत ही चतुर और द्रुत होगा। प्रथम भाव में यदि कर्क, वृष या तो फिर मेष लग्न का हो तो मनुष्य चतुर होगा, रूपवान होगा, कामी होगा, धनी होगा, ऐश्वर्य से युक्त और कई प्रकार के भोग को भोगने वाला होगा। अन्य राशियों में हो तो व्यक्ति मूर्ख होगा, रोगी होगा, निर्धन भी हो सकता है। और इसी प्रकार के जातक को खांसी, सांस से संबंधित समस्याएं, वात रोग इन होने की संभावनाएं प्रबल होती हैं। अब बात आती है सेकंड हाउस की। अगर जातक के सेकंड हाउस में चंद्रमा है तो घर में लक्ष्मी का सदावास होता है। ऐसा जातक स्त्री या पुरुष सुंदर नेत्रों वाले होते हैं और जातक के विशेष रूप से विपरीत लिंग यानी कि ऑपोजिट सेक्स के लोगों में आसक्ति अधिक होती है। यह भी कहा जा सकता है कि घर में प्रसन्नतापूर्वक लक्ष्मी स्वयं आकर के निवास करती हैं। और लग्न से द्वितीय भाव या तो फिर स्थान को धन भाव या तो फिर धन स्थान भी कहा जाता है, जिसके कारण चंद्रमा यहां उच्च का या तो फिर शुभ भाव का स्वामी होकर के बैठा है तो जातक को अवश्य ही धनवान बनाएगा और इसमें कोई भी संदेह, डाउट नहीं है।
अब चंद्रमा अधिकांशतः ही लाभ देने वाला है। जातक की आय अच्छी होगी, साथ ही धन की बचत भी कर पाएगा। पर यहां पर सब कुंडली में चंद्रमा की स्थिति पर निर्भर करेगा कि चंद्रमा अशुभ ग्रहों से युक्त होगा या चंद्रमा के फलादेश में कमी होगी। यहां पर इंसान की आर्थिक स्थिति में समय समय पर उतार चढ़ाव भी देखने को मिलेगा। ऐसे जातक का परिवार बहुत बड़ा हो सकता है, बहुत मेंबर्स के साथ में और जॉइंट फैमिली। और इस भाव में चंद्रमा वाणी तथा नेत्र दोष भी देता है। अब चंद्रमा यहां पर ठीक स्थिति में नहीं है तो इंसान को प्राथमिक शिक्षा में व्यवधान देखने को मिलते हैं। इसका मुख्य कारण दूसरा भाव यानी कि प्राथमिक शिक्षा का भी होता है। और ऐसा देखा गया है कि चंद्रमा यदि षष्ठ भाव में, अष्टम भाव या तो फिर बारहवें भाव का स्वामी होकर के द्वितीय भाव में है तो इंसान की वाणी और नेत्र दोष होता ही है और इसमें संदेह नहीं है। साथ ही पारिवारिक कलेश भी बना रहेगा। अब चंद्रमा द्वितीय भाव में वृश्चिक या फिर मकर राशि में है तो अच्छा फल नहीं मिलेगा। ऐसे जातक को धन के सुख में अवश्य कमी देखने को मिलेगी। इंसान के स्वभाव से ही खर्चीला होना सिद्ध होगा। बार बार नुकसान के अवसर आते रहेंगे और वृश्चिक राशि में चंद्रमा नीच का होता है तो ऐसा जातक अपना नुकसान स्वयं ही कर देगा। किसी ना किसी गलत निर्णय को लेने पर अपने आप ही अपना नुकसान करेगा और यही उसका कारण बनेगा डाउनफॉल का। यदि चंद्रमा वृषभ राशि में या फिर कर्क राशि का हो तो धन की प्राप्ति जरूर होगी। उपाय स्वरूप यहां पर जो इंसान है उसको परदेश प्रवास अवश्य करना चाहिए, यानी कि फॉरेन में रहना सबसे बेस्ट सिद्ध होगा। जातक विदेश में जाता है तो भाग्योदय जरूर होता है और ऐसे इंसान को किसी ना किसी सामाजिक संस्था से जुड़ करके जरूर रहना चाहिए। किसी एनजीओ का पार्ट होना चाहिए है जिसमें दान करना, श्रम दान करना सबसे ज्यादा अवश्य हो। अब बात करते हैं तृतीय भाव की। थर्ड हाउस में चंद्रमा है तो ऐसा इंसान पराक्रम से धन लाभ प्राप्त करेगा। अपने भाई और बंधुओं से अधिक सुख मिलेगा। प्रवृत्ति धार्मिक होगी, आदर सम्मान जरूर प्राप्त करेगा, कलात्मक गुण प्राप्त होंगे तो जातक को जिज्ञासु बनाएगा। सभी सब्जेक्ट्स जो हैं वस्तु की जानकारी रखने वाला होगा, जिसको हम कहते हैं कि jack of all trades master of none. पर फिर भी इसको पूरा अगर सुने तो jack of all trades master of none is still better than master of one, यह कहा जाता है।
तो इसके कारण ये जो कैरेक्टरिस्टिक है ये आपके अंदर होगी अगर थर्ड हाउस में आपका चंद्रमा है। अब यहां पर यह भी है कि ये व्यक्ति बिना किसी कारण के खर्च नहीं कर सकता। बचत करना एक स्वाभाविक या तो फिर जन्मजात गुण है। शान और शौकत के लिए खर्च करने में कोई संकोच भी नहीं करता। जहां पर समझ में आते हैं खर्चे वहां पर करेगा, जहां पर फालतू के खर्चे जिसे हम कहते हैं, बिना सिर पैर के खर्चे, दिखावे के खर्चे, ये नहीं कर सकता। और शौकीन तो होगा, और शौक भी ऐसे हैं जो समय के साथ में बदलते रहे। यहां पर यह भी देखने को मिलेगा कि जो बिजनेस है, व्यवसाय है, उसमें भी बार-बार परिवर्तन होते रहेंगे, चेंज करते रहेंगे। एक बिजनेस में टिक करके रहने वाला नहीं है। और ऐसे जातक को यात्राएं बहुत पसंद है। यात्रा जातक के जीवन का एक हिस्सा बनी बैठी है। और चंद्रमा स्थान में बैठ करके भाग्य स्थान को देखते हैं, जिसके कारण भाग्य में वृद्धि के लिए व्यक्ति छोटी-छोटी यात्राएं जरूर करेगा और उससे लाभ कमाएगा। ऐसा जातक लोक प्रसिद्धि पाने के लिए हमेशा प्रयास करता है और ऐसा इंसान हमेशा कुछ नया करना चाहता है, कुछ इनोवेटिव करना चाहता है, भविष्य के लिए योजनाएं बड़ा बनाता है। और ये जो प्लानिंग है, योजनाएं बनाना है आगे के लिए, ये एक साधारण डेली जिसको हम कह सकते हैं कि एक आदत है कि फ्यूचर को लेकर के प्लानिंग हमेशा बनाते रहो। एक्शन में आना नहीं आना वो एक अलग बात है, पर सोच जो है वो हमेशा रहेगी। और एक कमी है यहां पर, जो ये इंसान है जिसके थर्ड हाउस में चंद्रमा हो, ये विचारों को दूसरों के सामने रखने में जो सही तरीका है वो नहीं मिलता। वहीं पर अपने भाई बहनों का सुख इनको जरूर मिलता है और ऐसा इंसान पड़ोसियों से संबंध अच्छा रखता है, लाभ भी मिलता है पड़ोसियों से। और जीवन काल में 28वें वर्ष, 28th ईयर में कीर्ति और प्रसिद्धि प्राप्त करता है। अब तृतीय भाव में चंद्रमा पाप ग्रह जैसे कि मंगल, शनि, राहु, केतु ये राशि में हो तो जातक बकवास या तो फिर बकबक करने वाला होता है और भाई बंधुओं का साथ नहीं मिलता, उन्हीं के द्वारा हानि पहुंचती है। अब यहां पर अगर ये उपस्थिति है तो ऐसे में क्या कर सकते हैं? चंद्रमा अगर शुभ ग्रह है और साथ में गुरु, चंद्र, शुक्र, बुध की राशि में है तो सर्व सुख भोगने वाला है। और चंद्रमा अपनी उच्च राशि में वृष का है या अपनी स्वराशि कर्क का हो तो सभी प्रकार के धन धान्य से परिपूर्ण होगा। काव्य खास तौर पे काव्य शास्त्र जो है, पोएट है, स्क्रिप्ट राइटिंग है, या तो फिर जिसे हम कहते हैं कि गजल लिखने वाला ये इंसान बनता है, इस तरफ रुचि ज्यादा रहती है।
अब ये हुई तीन भावों पर चर्चा आज के दिन। कल के दिन अगले तीन भावों पर, फोर्थ हाउस, फिफ्थ हाउस और सिक्स्थ हाउस पर हम बात करेंगे, उपायों के साथ में बात करेंगे। इंटरेस्ट अगर आ रहा है आपकी कुंडली में, आगे के भावों में अगर आने वाला है तो इंटरेस्ट खोना नहीं है। लगातार एपिसोड देखिए, अपने घर परिवार की सभी की कुंडली लेकर के बैठ जाइए, हर किसी के बेसिक ट्रेट्स क्या होते हैं वो समझ में आ जाएंगे। और आगे जाकर के और कॉम्प्लेक्सिटी में जब हम जाएंगे तो और बातें करेंगे। तो यही कोशिश करूंगा कि जो बेसिक नॉलेज है, प्रिंसिपल्स हैं, वो अगर आपको मालूम है और कल अगर आप किसी एस्ट्रोलॉजी के पास में जाते हैं, ज्योतिषी के पास में जाएं, तो आपको भ्रमित ना कर पाए, मोटे मोटे पैसे लेकर के गलत ज्ञान दे करके आपको उलझा दे तो आपका भला क्या होगा। अच्छी अच्छी बातें सुनने थोड़ी जाते हैं, सच सुनने जाते हैं। और जो ज्योतिषी आपको सच ही ना बोले तो वो ज्योतिषी किस काम का है। यहां पर ये जो मैं काम कर रहा हूं ये अपने भले के लिए नहीं, आपके भले के लिए कर रहा हूं। समझने वाला इस बात को जरूर समझेगा, अप्रिशिएट करेगा कि हां, हमें जागरूक बनाने की कोशिश है ये। बाकी हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।